Hello guys, welcome to English Learning. तो दोस्तों आज मैं एक बहुत ही बेहतरीन वर्ड लेके आया हूं आपके लिए, R A P T U R E, rapture. ठीक है, इसको मैं आपको मीनिंग बताऊंगा, साथ ही एग्जांपल बताऊंगा और अच्छे से एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो आइए देखते हैं R A P T U R E, इसका प्रोनाउंसिएशन रहेगा rapture. ठीक है, rapture as a noun use होगा। हिंदी में अगर मतलब देखें तो उमंग, मद, अति उत्साह, Atyant harsh, परमानंद, मतलब बहुत ही खुशी की स्थिति। The condition of extreme excitement और हैप्पीनेस, ऐसी स्थिति जिसमें आदमी एकदम खुश हो, जैसे कहते नहीं हमारा यार आंसू दिल बाग बाग हो गया इस चीज़ सुन के। ठीक है गाइस, और अगर इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, a state of experience of being carried away by overwhelming emotion और happiness to anything else around you. मतलब आपके चारों ओर कोई ऐसी स्थिति बन गई या कोई ऐसी घटना घट गई जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा दिल खुश है। ठीक है, Latin word raptura, R A P T U R S, इसका ऑरिजिन हुआ है। इसका मतलब होता है सीजिंग। ठीक है गाइस, तो होपफुली आपको इसका सेंस या मतलब अच्छे से क्लियर समझ में आ गया होगा। जब बहुत ही ज़्यादा खुशी की स्थिति हो, एकदम दिल बाग बाग हो। तो गाइस हमारी वेबसाइट है English Learning डॉट इन, जिस पर कि आपको बहुत सारा मटेरियल मिलेगा इंग्लिश सीखने के लिए। ठीक है, एक बार आपके जाके जरूर देखिए। सिनोनिम्स देखते हैं, एक्सटेसी, एक्सेलरेशन, एक्सट्रीम एक्साइटमेंट। ठीक है, ecstasy, acceleration, extreme excitement. Antonyms, depression, despair, boredom. ठीक है, depression, despair, boredom. Let's see sentence, the children were staring at him in rapture. तो जो बच्चे थे वो उमंग में, मतलब बहुत ज़्यादा खुशी में उसे देख रहे थे, सिंपल खुशी नहीं, तो पूरा हैप्पीनेस आ जाएगा, है ना। तो the children were staring at him, घूर रहे थे या देख रहे थे, इन rapture, बच्चे उमंग में उसे देख रहे थे। आइए एक और वाक्य देखेंगे, everyone listened with rapture to her song. ठीक है, सभी ने, हर एक ने उसके गाने को उत्साह के साथ सुना, बहुत ज़्यादा खुशी के साथ, मतलब उसका गाना सुन के बहुत अच्छा लग रहा था, है ना। तो everyone listen with rapture to her song. सारा वाक्य बहुत ही यूजफुल है। वह खुशी के स्वर्ग में थी, यानी कि जो चीज़ें हुई या जो उसको इतना सक्सेस मिली उससे एकदम खुशी के स्वर्ग में पहुंच गई, बहुत ज़्यादा खुश। तो she was in the heaven of rapture. ठीक है, हेवन स्वर्ग, rapture मतलब जो कि मैंने बताया था बहुत खुशी, तो she was in the heaven of rapture. तो गाइस होपफुली आपको समझ में आ गया होगा ये वर्ड। ये वाक्य आपके लिए इसकी अंग्रेजी बना के कमेंट सेक्शन में लिखें। सभी अति उत्साह में थे, मतलब बहुत खुशी में थे। ठीक है, सभी अति उत्साह में थे। तो गाइस होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिए जिससे कि और लोग फ़ायदा उठा सकें। Thanks for watching.